I welcome Visionलोक। आज हम स्टार्ट करने वाले हैं अपना नया, नया टॉपिक Amendment of Constitution, संविधान संशोधन। हम देखेंगे संविधान में कैसे संशोधन किया जा सकता है, क्या क्या संविधान संशोधन के प्रोविजन Constitution के अंदर मेंशन है। वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। स्टार्ट करते हैं हम Amendment of Constitution, संविधान संशोधन। तो संविधान जब बनाया गया तो ये चीज़ पता थी कि संविधान समय के साथ साथ कुछ ना कुछ चेंजिंग की रिक्वायरमेंट होगी। तो उसके लिए संविधान में ये भी प्रोविज़न दिया गया कि जब पार्लियामेंट चाहे संविधान को संशोधित कर सकती है, एक नियम के थ्रू, एक प्रोसीजर के थ्रू। ठीक है, मतलब एक नियम बनाया गया जिसके थ्रू के संविधान को संशोधित किया जा सकता है। उसको मेंशन किया गया है Article 368 के अंदर, जो हमारा आता है पार्ट 20। तो Article 368 के थ्रू Constitution को अमेंड किया जा सकता है, संविधान को चेंज किया जा सकता है, संविधान में बदलाव लाए जा सकते हैं। Article 368 की पावर मिलती है पार्लियामेंट को कि पार्लियामेंट के पास पावर है कि वो संविधान के अंदर चेंजिंग ला सकती है। अब कोई भी रिटन Constitution है, ठीक है, जब जब समय के साथ आगे बढ़ते हैं तो कुछ ना कुछ चेंजिंग की रिक्वायरमेंट होती है। ठीक है, जो जो चेंजिंग होती है उन चेंजिंग को अडॉप्ट करने के लिए Constitution के अंदर ये प्रोविजन दिया गया है। और इस टाइप से देखेंगे कि हम बोला गया है कि Constitution को अमेंड तो किया जा सकता है, ठीक है, Constitution को power of parliament to amend the Constitution, और इसका प्रोसीजर पूरा मेंशन है। लेकिन बोला गया है parliament can not amend those provision which form the basic structure of Constitution. एक पार्लियामेंट Constitution को अमेंड तो कर सकती है, लेकिन उन प्रोविजन को नहीं छेड़ सकती जो Constitution के बेसिक स्ट्रक्चर से टिके हुए हैं। मतलब जो बेसिक स्ट्रक्चर बनाते हैं Constitution, उनको नहीं छेड़ा जा सकता। अब बेसिक स्ट्रक्चर को डिफाइन किया गया था, वो हमारा डिफाइन किया गया था केशवानंद, केशवानंद भारती केस। केशवानंद भारती केस 1973 में इस चीज़ को डिफाइन किया गया था कि थ्योरी ऑफ बेसिक स्ट्रक्चर, ठीक है, बेसिक स्ट्रक्चर की थ्योरी को डिफाइन किया गया था कि बेसिक स्ट्रक्चर को अमेंड नहीं किया जा सकता Constitution के। बेसिक स्ट्रक्चर का मतलब जैसे रूल ऑफ लॉ है, ठीक है, या फिर कोई भी इलेक्शन का प्रोसीजर है, ठीक है। अब ऐसा तो नहीं है कि पार्लियामेंट अपनी मर्जी से Constitution के अंदर ही चेंजिंग ला लेके आ जाए कि अब जो इलेक्शन है, जो इलेक्शन एक बार हो गए वही हमेशा रहेंगे, मतलब अब दोबारा दोबारा इलेक्शन नहीं होंगे, जो सरकार एक बार बन गई हमेशा वही चलेगी। अब ये तो पॉसिबल नहीं है, ठीक है। तो ये हमारे उस बेसिक स्ट्रक्चर का पार्ट है। Constitution में अमेंड किया जा सकता है लेकिन बेसिक स्ट्रक्चर को नहीं छेड़खानी की जा सकती। तो इसी टाइम में जो 1951 में, 1951 में ही Constitution के एप्लीकेबल होने के जस्ट एक साल बाद ही पहला फर्स्ट Constitution अमेंडमेंट एक्ट आया था। पहला Constitution अमेंडमेंट एक्ट आया था 1951 में, ठीक है। और इसमें एक नई शेड्यूल है, शेड्यूल 1, वो शेड्यूल 9 को इसको ऐड किया गया था।
इसके अलावा अब तक Constitution के अंदर लास्ट में 2021 की बात कर रहा हूँ, 2021 तक 105, 105 Constitution अमेंडमेंट एक्ट आ चुके हैं अब तक, ठीक है। इसमें सारे Constitution अमेंडमेंट एक्ट जो है एक के बाद एक आते रहे हैं, लेकिन एक Constitution अमेंडमेंट एक्ट आता है Constitution amendment act 99 Constitution amendment act, ठीक है। इसको क्या था, जुडिशियल रिव्यू के अंदर इसको क्या कर दिया गया था, वॉइड, ये नल एंड वॉइड कर दिया गया था। मतलब सुप्रीम कोर्ट ने जो Constitution अमेंडमेंट एक्ट 99 आया था इसको पूरी तरह से खारिज कर दिया था। बाकी जो है बाकी माइंड किए गए हैं, लेकिन कंप्लीट एक ही Constitution अमेंडमेंट एक्ट है जिसको कंप्लीट सुप्रीम कोर्ट ने खारिज कर दिया है। अगली चीज़ हमारी आती है नो ज्वाइंट सिटिंग, मतलब अब Constitution अमेंडमेंट एक्ट के लिए, ठीक है, इस Constitution अमेंडमेंट एक्ट के लिए किसी भी टाइप की ज्वाइंट सिटिंग का प्रोविजन Constitution के अंदर नहीं है, ठीक है। मतलब सेपरेट या तो लोकसभा या राज्यसभा से उसको पास कराना पड़ेगा, जो प्रोसीजर मेंशन है Article 368 में, ठीक है। यहाँ पर कोई ज्वाइंट सिटिंग नहीं हो सकती। जैसे किसी बिल को पास नहीं हो पा रहा है तो उसमें हम ज्वाइंट सिटिंग बुला सकते हैं, लेकिन ऑर्डिनरी बिल में बुला सकते हैं, ठीक है। लेकिन ऐसा नहीं है कि जो Constitution अमेंडमेंट एक्ट के थ्रू हम ज्वाइंट सिटिंग का कोई प्रोविजन Constitution में नहीं है। अब Constitution को कैसे अमेंड किया जा सक-, जाता है उसका तरीका हम देखेंगे। तो सबसे पहले एक Constitution को अमेंड कैसे करना है, क्या करना है, उसके लिए एक पूरा एक बिल बनाया जाता है जिसको बोला जाता है Constitution amendment bill, CAB, Constitution amendment bill. अब इस Constitution अमेंडमेंट बिल को या तो मिनिस्टर ला सकते हैं या फिर प्राइवेट मेंबर, जो मतलब जो मिनिस्टर नहीं है हाउस का पार्ट है। अब वो या तो इसको पहले लोकसभा लेके जा सकते हैं, अब लोकसभा जाएँगे, लोकसभा में पास होगा, अब लोकसभा में पास होने के बाद में फिर वो राज्यसभा जाएगा, ठीक है। और राज्यसभा में जैसे ही पास हो जाएगा वो क्या होगा, प्रेसिडेंट के पास जाएगा, ठीक है, पहला तरीका। दूसरा तरीका, उसको क्या है, सीधे राज्यसभा ला सकते हैं, राज्यसभा से वो क्या होगा, लोकसभा जाएगा, और लोकसभा से फिर वो क्या होगा, प्रेसिडेंट के पास जाएगा। मतलब अगर पहले लोकसभा हम उस बिल को पास कराया है तो राज्यसभा में पास कराना पड़ेगा, उसके बाद में फिर प्रेसिडेंट के पास जाएगा। अगर राज्यसभा में पास करा लिया पहले तो फिर लोकसभा जाएगा और उसके बाद में प्रेसिडेंट पर, मतलब बोथ हाउस ऑफ पार्लियामेंट से पास होने के बाद में ही वो क्या होगा, प्रेसिडेंट के पास जाएगा। प्रेसिडेंट के पास जाने के बाद में प्रेसिडेंट उसके ऊपर सिग्नेचर करेगा, मतलब उसको साइन करेगा उसके ऊपर, और वो क्या बन जाएगा फिर फाइनली Constitution अमेंडमेंट एक्ट बन जाएगा। मतलब Constitution अमेंडमेंट बिल जो था वो अब क्या बन गया, Constitution अमेंडमेंट एक्ट बन गया। तो इस टाइप से Constitution के अंदर अमेंडमेंट किया जा सकता है। अब देखते हैं क्या प्रोसीजर यूज होता है। तो amendment of Constitution initiate by either house of parliament separately, मतलब किसी भी हाउस में, या तो लोकसभा या राज्यसभा, लोकसभा या राज्यसभा, किसी भी हाउस में सेपरेटली उसको लाया जा सकता है, ठीक है। अब इसको इंट्रोड्यूस कौन कराता है, या तो कोई मिनिस्टर होगा या प्राइवेट मेंबर होगा, ठीक है। लेकिन इसमें क्या है, does not require the prior permission of president की प्रायर परमिशन की कोई रिक्वायरमेंट नहीं होती, ठीक है। अब बिल जो आया है, Constitution अमेंडमेंट बिल जो है वो must be pass in each house by special majority. यहाँ पर स्पेशल मेजोरिटी मतलब टू थर्ड।
of present and voting plus, ठीक है, प्लस हमारा आता है 50% of total membership of house, that is special majority. मेरे टाइप्स ऑफ मेजोरिटी वाले लेक्चर में आ जाके देख सकते हैं, ठीक है, क्या है ये स्पेशल मेजोरिटी। अब इसको पास किया जाएगा और जैसे ही पास हो जाएगा, ठीक है, वो प्रेसिडेंट के पास जाएगा, प्रेसिडेंट उसके पास सिग्नेचर कर, सिग्नेचर कर देगा। लेकिन अगर देखा गया है कि अमेंडमेंट जो है फेडरल प्रोविजन ऑफ Constitution को चेंज कर रहा है, ठीक है, अगर Constitution के अंदर किसी फेडरल प्रोविजन है Constitution के अंदर, मतलब स्टेट और सेंटर के ऊपर, स्टेट के ऊपर भी वो चीज़ इफेक्ट हो रही है, सेंटर के ऊपर भी, मतलब दो, तो उसको हम बोलते हैं फेडरल प्रोविजन। तो क्या होगा, यहाँ पर स्टेट लेजिस्लेचर से भी रेक्टिफाई कराना पड़ेगा उसको, मतलब कम से कम half state legislature simple majority से उसको पास करेंगे। उसके बाद में प्रेसिडेंट के पास बिल जाएगा और प्रेसिडेंट उसके ऊपर एसेंट कर देगा, ठीक है, और फाइनली क्या बन जाएगा, एक्ट। तो ये हमारा तरीका आता है Constitution को अमेंड करने का। इस टाइप से हमारे Constitution के अंदर कोई भी चेंजिंग किया जा सकता है। लेकिन फिर बोला आप basic structure को नहीं छेड़ सकते। अब basic structure क्या है वो हम अपने अगली वीडियो में क्लियर हो जाएगा, basic structure क्या है। वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you, thank you everyone.